में आप बात सही कह रहे हैं 2019 में मैं पहला बार चुनाव लड़ा था, मेरी पहचान बहुत नहीं थी, मैं चुनाव हार गया, लेकिन मेरे लिए बड़ा सौभाग्य था कि लाखों लोगों के साथ मेरा संबंध बना, मेरा पहचान बना, संपर्क बना और वही संपर्क आज कंटिन्यू मुझे आगे बढ़ा रहा है।
किस तरह से निपटिएगा? भारतीय जनता पार्टी की तरफ से देख सकते हैं कि किस तरह से धुरंधर यहाँ पहले के जो सांसद, वर्तमान सांसद है छेदी पासवान जी और मीरा कुमार जी, इनसे निपटना काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा आपके लिए।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, पॉलिटिक्स में प्रत्याशी और जनप्रतिनिधि कभी धुरंधर नहीं होते, ये आप जान जाइए। धुरंधर बनाने वाला धुरंधर होता है, जनता धुरंधर है, हमारा जनता जो है सर्वोपरि है, जनता हमारा मालिक है। और आप अगर इस प्रकार से कह रहे हैं ये दोनों धुरंधर हैं, क्योंकि आपने नाम लिया, तो मैं नहीं मानता कि ये धुरंधर है। इतिहास गवाह है, माननीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी जो थी, उनको एक सिंपल आदमी राजनारायण राव ने हराया था, जबकि वो प्रधानमंत्री थी। तो इस बातों को भूल जाइए कि जनता जागरूक नहीं है, जनता हमारा मालिक है और जनता निर्णय करेगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, जो लोहा गर्म होता है ना, और गर्म होने के बाद में हजारों प्रकार का वो शस्त्र बनता है, टांगी बनता है, छेनी बनता है और फिर बड़ा बड़ा लोहा को काटता है। उसी प्रकार से मैं आग में तप के निकला हूं। मुझे
नमस्कार, मैं हूँ सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे सासाराम संसदीय क्षेत्र 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर और एक बहुत तेजी से और एक नाम चर्चा में आ रहा है जो सासाराम लोकसभा से मैदान में उतरेंगे। फिलहाल अभी वह किसी पार्टी के हिस्सा नहीं है, लेकिन उनके द्वारा सासाराम लोकसभा से चुनाव लड़ने के लिए आवाजें उठने लगी हैं। पहली बार इस चेहरा को लोग 2019 लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार के रूप में देख चुके हैं, जो 2019 लोकसभा चुनाव में एक लाख वोट लाकर तीसरे नंबर पर पहुँचे हुए थे और उस समय के बाद अब वह चेहरा रोहतास और कैमूर के लिए पॉपुलर हो चुका है और कड़ी संघर्षों के बाद अपनी मेहनत के बल पर अपने छोटे भाई की पत्नी को रोहतास जिला के जिला पार्षद चेयरमैन बनाए और अपने बड़े भाई को ब्लॉक प्रमुख बनाने में अहम भूमिका निभाने वाले और लगातार छह वर्षों से गरीब दलित शोषितों असहायों के लिए आवाज बनने वाले कोई और नहीं मनोज कुमार जी हैं, जो सासाराम लोकसभा से उम्मीदवारी का ताल ठोक रहे हैं और मेरे साथ बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में पहुँचे हुए। सबसे पहले आपको हमारे स्टूडियो में समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सोनू जी, और Media Darshan को भी मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि आप बहुत सारे जैसे हमारे आवाज़ों को हजारों लाखों लोगों के पास में पहुंचाने का काम कर रहे हैं। अब मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं इस बातों के लिए कि आज मुझे मेरा बड़ा सौभाग्य है कि आज मैं आपका स्टूडियो में बैठा हूं और स्टूडियो में बैठ करके कुछ बातों को हम करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि मेरा नाम मनोज कुमार हुआ और 2019 का मैं तीसरा नंबर का फाइटर था। मैं चुनाव लड़ा था पार्लियामेंट का और अकेले ही लड़ा था, लेकिन लाखों लोगों ने, करीब लाखों लोगों ने मुझे वोट दिया था और अपना बहुमूल्य वोट दे करके मेरी पहचान बनाई थी। इसलिए आज मेरा बड़ा सौभाग्य है और बहुत ही आ, मुझे अच्छा लग रहा है आपका इस Media Darshan के स्टूडियो में आकर के। धन्यवाद।
2024 लोकसभा का चुनाव होने वाला है और अभी से लोग ताल ठोकना शुरू कर दिए। मैं ऐसे में एक आप भी उम्मीदवार हैं जो ताल ठोक रहे हैं और कह रहे हैं कि 2024 लोकसभा का चुनाव हम सासाराम संसदीय क्षेत्र से लड़ेंगे।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसा कि आप सबको मालूम है कि मई में हमारी 2019 में मई में हमारा काउंटिंग हुआ था और काउंटिंग होने के बाद में मैं चुनाव हार गया था। एक लाख लगभग लोगों ने मुझे मत किया था। जिस दिन मैं चुनाव हारा, जिस दिन मैं चुनाव हारा और हार करके जब मैं घर आया तो ऐसा नहीं कि मैं निराश था, ऐसा भी नहीं था कि मैं बड़ा होपलेस हो गया, अब मुझे आ, कहने का मतलब आप जरूरी नहीं है समाज में रहने के लिए। जिस दिन मैं चुनाव हारा था उसी दिन, उसी शाम में, आपको पता होना चाहिए चूंकि उस समय लगन चल रहा था, उस समय शादी का माहौल था, उसी दिन जिस दिन मैंने चुनाव हारा था, मैं पांच से सात गांव में गया और लोगों के बीच में जाकर के उनके न्योता को पूरा पुराने का काम किया था। तो मैं जिस दिन से हारा हूं उसी दिन से मैं समाज में गया और समाज के लोगों के बीच में मैं रहा, उनके साथ में उनके दुख सुख में चलने का मैंने काम किया। एक चीज मैं आपका चैनल से और बताना चाहता हूं, चूंकि बार-बार इस बातों को लोग ये कह रहे हैं कि चुनाव हार गए हार गए। देखिए, एक चीज मैं बताना चाहता हूं, जहां से हम लोग निकले हैं, जहां से हम संघर्ष करके आए हैं, क्योंकि मेरे पिताजी कोई आईएएस नहीं थे, कोई बड़ा नौकरी करने वाले नहीं थे, मेरे पिताजी एकदम गरीब थे, मजदूर थे। आपके चैनल पर मैंने पहले भी बोला था कि मेरे पिताजी छह सात साल का उम्र में अनाथ हो गए और जिस कौम से मैं आता हूं, यदि वहां पर आप छह साल सात साल का उम्र में अपने माता पिता को खो दीजिए तो एक प्रकार का आप बेघर हो जाएंगे, भिखमंगा हो जाएंगे। मेरे पिताजी ने छह सात साल का उम्र में अपने माता पिता को खो दिया, वहां से उन्होंने संघर्ष किया और बंधुआ मजदूर रह करके लोगों ने आ, लोगों के घर में आ, लोग आ, हमारे पिताजी ने काम किया, हमें पढ़ाने का काम किया। एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, वहां से मैं संघर्ष करके आया हूं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं एमपी बनूं या ना बनूं, मैं विधायक बनूं या ना बनूं, इसकी मुझे परवाह नहीं है। जहां से मैं निकला हूं, जहां से मेरे माता पिता निकले हैं, जहां से मेरे पूर्वज निकले हैं संघर्ष करके, वहां से मैं निकला हूं, मिट्टी से मैं निकला हूं। मुझे इस बातों का कतई गम नहीं है कि मैं एमपी बनूंगा नहीं बनूंगा, विधायक बनूंगा नहीं बनूंगा, लेकिन हमेशा जिसके साथ में जो गरीब हैं, असहाय हैं, जो जरूरतमंद लोग हैं, चाहे किसी भी जाति के लोग हों, किसी के किसी भी धर्म के लोग हों, उनके साथ में मैं खड़ा होऊंगा, उनकी आवाज को बनूंगा और उनके साथ में मैं चलने का काम कर रहा हूं।
2019 में आप लोकसभा चुनाव जब पहली बार लड़े हुए थे तो आपका जो नाम था उतना बड़ा ख्याति इस नाम का नहीं था, लेकिन काफी संघर्ष रहा छह वर्षों में। आपकी जो छोटे भाई की पत्नी हैं, रोहतास की जिला पार्षद की चेयरमैन हो गई। कैमूर के आपके जो बड़े भाई हैं वो कैमूर में कुदरा से प्रखंड ब्लॉक प्रमुख हैं और छः सालों में जो आपने ख्याति हासिल किया है और एक बार फिर आप चर्चा में हैं और चर्चा में इसलिए है कि आप ताल ठोक रहे हैं कि 2024 लोकसभा चुनाव में हम चुनाव लड़ेंगे।
देखिए, ये तो बात सही है, मैं आ, आपके चैनल पर भी पहले भी बोला हूँ, आज भी मैं बोल रहा हूँ। बहुत सारे मीडिया, बहुत सारे सोशल मीडिया में भी लोग या बहुत सारा मंच पर, हजारों मंच पर मैं गया और सभी लोग, लोगों का आवाज है। ये देखिए, मेरी चाहत नहीं है, मैं चुनाव मेरी भी चाहत है और कहने का मतलब मैं समाज का आ, समाज में हूँ, लाखों लोगों ने मुझे वोट दिया है, ये लाखों लोगों का मांग है। और जब लाखों लोगों ने मुझे मांग किया है, मत दिया है, उनकी ये मांग है कि मैं चुनाव लड़ूं, तो मैं चुनाव श्योर लड़ूँगा। एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं अभी किसी पार्टी में नहीं हूं, जैसे कि आप भी जानते हैं और सभी लोग जानते हैं। आ, लेकिन पंचायती राज चुनाव का जब त्रिस्तरीय का चुनाव हो रहा था तो मैं उसमें आ, अपने छोटे भाई के वाई पूनम भारती को मैंने चुनाव लड़ाया करहगर पश्चिमी से, जो पंचायत, जिस पंचायत से आप लोग भी आते हैं, तो मैंने वहां से लड़ा। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि लोगों का, कुछ लोगों का जो हमारे आ, थोड़ा सा कहने का मतलब पक्ष में नहीं बात करते थे, उन लोगों का कहना था कि बहुजन समाज पार्टी में थे इसलिए इनको एक लाख वोट मिला। आ, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं बहुजन समाज पार्टी में नहीं था जब पंचायती राज का चुनाव लड़ रहा था। और मैं आपको बताना चाहता हूं, सभी जाति सभी धर्म से लोगों ने पूरे रोहतास जिला में सबसे ज्यादा वोट से आ, मेरे छोटे भाई पूनम मृत्युंजय कुमार भारती का जो वाइफ है पूनम भारती, उनको लोगों ने सोलह हजार लगभग लोगों ने वोट दिया, साढ़े सात हजार मत से उन्होंने जीता। मेरे बड़े भाई वीरेंद्र राम ब्लॉक प्रमुख बने कुदरा के, वो भी बम्पर वोट से जहां से वो बीडीसी का चुनाव लड़े थे वो भी जीते। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं सभी जाति और सभी धर्म और सभी संप्रदाय के लोगों का मेरे साथ साथ है। 2019 में आप बात सही कह रहे हैं, 2019 में मैं पहला बार चुनाव लड़ा था, मेरी पहचान बहुत नहीं थी, मैं चुनाव हार गया, लेकिन मेरे लिए बड़ा सौभाग्य था कि लाखों लोगों के साथ मेरा संबंध बना, मेरा पहचान बना, संपर्क बना और वही संपर्क आज कंटिन्यू मुझे आगे बढ़ा रहा है।
एक सवाल है आपसे, जब आप चुनाव लड़ने का ताल ठोक रहे हैं तो आपका एजेंडा क्या है, युवाओं के लिए क्या कीजिएगा, और जैसे कि देख रहे हैं कि विकास की चरमराती स्थिति के बारे में क्या कहिएगा?
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस पार्लियामेंट से, जिस जिला से हम लोग आते हैं, ये दो जिला का पार्लियामेंट है, रोहतास जिला का तीन विधानसभा और कैमूर जिला का तीन विधानसभा, ये छह विधानसभा है। दो जिला का मैं बात करूंगा क्योंकि आज केवल पार्लियामेंट के ऊपर में बात हो रही है, पूरा बिहार के ऊपर में मैं बात नहीं करना चाहूंगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि आप एजेंडा जब मेरा पूछ रहे हैं तो मेरा एजेंडा, सबसे पहला एजेंडा है कि आ, मैं बताना चाहता हूं, कुछ दिन पहले मैं पढ़ौती एक गांव है रीवा पंचायत में मैं गया था, अभी दो तीन दिन पहले, और मैं जब वहां गया था तो कुछ लोगों से एक मंच का उद्घाटन मैं कर रहा था, रविदास मंच का मैं उद्घाटन कर रहा था, तो कुछ दर्जनों महिला आई और बोली कि चल चल करके हम लोग का दशा को देख लीजिए सर। तो मैंने गया और मैंने देखा, एक औरत बता रही थी कि सर एक मड़ई था, टूटा हुआ, टूटा हुआ खटिया था, टूटा हुआ दो तीन बर्तन था खाना बनाने वाला, दिल टूट गया। मैंने देखा उस बहन बता रही थी कि सर मैं आठ साल से, जब से मैं इस आ, शादी करके इस गांव में आई हूं तब से इसी प्रकार का घर में मैं रहता हूं। तो मैं बताना चाहता हूं ये मेरा मुद्दा होगा, जो गरीबों को आज तक ना इंदिरा आवास मिला ना जमीन मिला, ये मेरा मुद्दा है। मेरा मुद्दा है कि जो नौजवान लाखों के तादाद में आप देख लीजिए, सासाराम स्टेशन है, कुदरा स्टेशन है, मोहनिया स्टेशन है, यहाँ से हजारों लाखों के तादाद में रोज हमारे नौजवान भाई इस पार्लियामेंट से, अफसोस की बात है, दुर्भाग्य है, यहाँ से उठ करके लोग दिल्ली, पंजाब, हरियाणा जानवर जैसा जनरल बोगी में लद करके लोग जाते हैं और वहां भी लोग मार खाते हैं, हम लोग को वहां भी लोग गाली दे करके मारता है। तो मेरा आवाज, मेरा ये, ये, ये एजेंडा होगा कि आने वाला दिन में जो हजारों नौजवान है उनको रोजगार से मैं जोड़ूं। अगर मुझे अवसर मिला तो इसको बहुमूल्य समझ करके मैं आगे बढ़ूंगा। मेरा, मेरा एजेंडा होगा स्वास्थ्य। आज भी मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि छोटी सी कोई बीमारी हो गई तो कि तो हमें हमें बनारस जाना पड़ता है, नहीं तो हमें पटना जाना पड़ता है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो बड़ा तादाद में यहाँ दलित और महादलित की संख्या है, पैसा का अभाव में लोग गांव में ही मर जाते हैं, क्योंकि बनारस नहीं जा सकते, पटना नहीं जा सकते। तो स्वास्थ्य जो है ये मेरा एजेंडा है। मेरा एजेंडा शिक्षा है। आज भी कोई बड़ा यूनिवर्सिटी नहीं, यदि यदि आ, मुझे अच्छा पढ़ाई पढ़वाना है तो बच्चा को कि तो पटना भेजना है, नहीं तो बनारस भेजना है। अब कितने दलित और महादलित, पिछड़े, बैकवर्ड, इवन सभी समाज का मैं बात कर रहा हूं, कितने लोग इस पार्लियामेंट में है जिनके पास में पैसा है पटना और बनारस और दिल्ली पढ़ाने के लिए। ये मेरा एजेंडा होगा, लोगों को शिक्षा के ऊपर में मैं काम करूंगा।
इनका पर आरोप लगता है, जैसे कि लोग कहते हैं कि मनोज कुमार जी बहुजन समाज पार्टी से 2019 में चुनाव लड़े हुए थे और इन्होंने जो वोट काटा कांग्रेस से यहाँ जो मीरा कुमार थी उन्हीं के आप वोट काटे हैं।
देखिए
और हार का कारण यही रहा।
देखिए मैं आपको बताना चाहता हूं इस पर आ, ये सवाल आप जो कर रहे हैं, ये सवाल और लोग भी मुझसे करता है कि हार का कारण मैं ही था, लेकिन मैं तो चुनाव लड़ा था जीतने के लिए। मैं तो चुनाव इसलिए लड़ा था कि मैं चुनाव जीतूं, और जिस पार्टी से मैं चुनाव लड़ा था वो भारत देश की तीसरी नंबर की पार्टी है। तो मैं अपना काम कर रहा था। एक बार फिर से मैं बताना चाहता हूं कि माननीय बहन मीरा कुमार जी हैं जो जैसा कि आपने नाम भी लिया आ, कि मैं उन्हें लोग कहते हैं कि उनको हराने का काम किया, वो हमारे आदरणीय है, गार्जियन है, उनसे हमारी कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है या व्यक्तिगत मेरा कोई द्वेष नहीं है, और ना मैंने कभी एक लफ्ज भी बाबूजी के लिए और चाहे बहन जी के लिए मैंने कभी बोला हो। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा इसका इसको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। अब आप जो कह रहे हैं कि मैं लड़ा हराने के लिए, जो महागठबंधन का चुनाव अभी जो कहने का मतलब है विधानसभा का जो चुनाव हुआ 2020 में, महागठबंधन का जो प्रत्याशी चैनपुर में थे, आप उनको उनके बारे में क्या बोलिएगा? कांग्रेस का जो प्रत्याशी चैनपुर में थे उनके बारे में क्या बोलिएगा? वहां जमा खां चुनाव जीत गए बहुजन समाज पार्टी से और बढ़िया वोट से जीते, और वहां पर इनकी दशा क्या हुई, जबकि महागठबंधन का इधर रिवाइवल चल रहा था, बहुत सारे लोग इधर आ, कहने का मतलब एकदम क्लीन स्वीप कर रहे थे, और किए भी। शाहाबाद रेंज में देखिएगा तो महागठबंधन का एक आंदोलन चला और बहुत सारे विधायक बने, लेकिन इनका क्या हुआ चैनपुर में? तो अब आप उस उस बातों को भी समझिए कि वहां तो आप बहुजन समाज पार्टी को हराने के लिए खड़ा किए थे प्रत्याशी। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि वहां पर निर्दलीय प्रत्याशी जो था कांग्रेस पार्टी से महागठबंधन के उम्मीदवार से दुगना वोट लाया। देखिए, मैं उस उधर मैं नहीं जाना चाहता हूं, लड़ाई में अपना लड़ा था और लड़ाई में जीतने के लिए लड़ा था। अब मेरी कहने का मतलब एक लाख मुझे लोगों ने वोट दिया था, ये सही बात। एक चीज मैं और आपको बताना चाहता हूं, लोगों का ये भी थिंकिंग है कि जिनके पास, जिस पार्टी के पास में वोट है, आप कहीं मत जाओ क्षेत्र में, किसी जनता से मत मिलो, कभी भी नहीं जाना है गांव में, ना उनके सुख में ना उनके दुख में। एक बार चुनाव आएगा, 2024 का चुनाव आ रहा है, 10-11 महीना के बाद आएगा, उसी समय आना है। जो जीतने वाला पार्टी है महागठबंधन, बहुत सारा लोग हैं और एनडीए यूपीए, इनसे सीट ले लो और ये लोग वोट दे देंगे, फिर जीतो और जाकर के दिल्ली में सो जाओ। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, इतिहास गवाह है, माननीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी जो थी, उनको एक सिंपल आदमी राजनारायण राव ने हराया था, जबकि वो प्रधानमंत्री थी। तो इस बातों को भूल जाइए कि जनता जागरूक नहीं है, जनता हमारा मालिक है और जनता निर्णय करेगा कि कौन कौन 2024 में यहाँ पार्लियामेंट मेंबर बनेगा।
यहाँ तो जात पात के नाम पर वोट दिया जाता है, जैसे कि आप देख भी चुके हैं। और बत, मैं बता दूं कि जिसे पार्टी के नाम पर भी वोट दिया जाता है। और मैं बता दूं कि भाजपा बड़ी पार्टी है और इसके अगेंस्ट में जो कांग्रेस आएगा यहाँ से, और कांग्रेस के उम्मीदवार यहाँ से हो सकता है कि मीरा कुमार को फिर पुनः बनाया जाए। आप किस पार्टी पे लड़िएगा, किसी पार्टी से बात ऊंची चल रही है आप?
देखिए, पार्टी कल भी शाम में भी कुछ लोगों ने मुझे, मैं पार्टी का नाम नहीं बताऊंगा, कुछ लोगों ने मुझे कांटेक्ट किया, मुझे आज भी सुबह में लोगों ने कांटेक्ट किया है, कुछ पार्टी का लोगों ने, तो निरंतर लोग कांटेक्ट कर रहे हैं कि आइए ज्वाइन कीजिए। लेकिन मेरा ये कहना है कि मेरा विजन, मेरा दर्शन, मेरा दर्शन है पार्लियामेंट। यदि आप आप वो दर्शन मेरा स्वीकार है आपको, जिस विचारधारा पर मैं चलता हूं उस विचारधारा आपका वो विचारधारा स्वीकार है, तो मुझे कोई गुरेज नहीं है, मैं किसी पार्टी में जा सकता हूं और चुनाव लड़ने के लिए मैं तैयार हूं। मुझे किसी पार्टी से कोई ऐसा नहीं है कि इस पार्टी में उस पार्टी में मैं नहीं जाऊंगा। तो आ, आ, जरूर मैं आने वाला दिन में मैं इसको भी डिसाइड करूंगा बहुत जल्द।
किस तरह से निपटिएगा? भारतीय जनता पार्टी की तरफ से देख सकते हैं कि किस तरह से धुरंधर यहाँ पहले के जो सांसद, वर्तमान सांसद है छेदी पासवान जी और मीरा कुमार जी, इनसे निपटना काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा आपके लिए।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं, पॉलिटिक्स में प्रत्याशी और जनप्रतिनिधि कभी धुरंधर नहीं होते।
ये आप जान जाइए, धुरंधर बनाने वाला धुरंधर होता है, जनता धुरंधर है। हमारा जनता जो है सर्वोपरि है, जनता हमारा मालिक है। और आप अगर इस प्रकार से कह रहे हैं ये दोनों धुरंधर हैं, क्योंकि आपने नाम लिया, तो मैं नहीं मानता कि ये धुरंधर हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां से हमारे पूर्वजों ने, हम बाबू जगजीवन राम जी का ऋणी हैं, लेकिन उससे भी पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे पूर्वजों ने उनको आजीवन यहां से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया। तो हमारे पूर्वजों का ये दिया हुआ पहचान है। तो आप कहने का मतलब जनता मालिक है, जनता निर्णय करेगा कौन धुरंधर है और कौन धुरंधर नहीं है, और कौन क्या होगा और कौन क्या नहीं करेगा। इसके बारे में कहने का मतलब जनता मालिक है, जनता फैसला करेगा, आने वाला समय बताएगा।
लड़ना एकदम लगभग तय हो गया है। और
चुनाव मैं लड़ूंगा, हंड्रेड परसेंट चुनाव लड़ूंगा, क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूं एक चीज, मैं चुनाव लड़ रहा था उस समय में भी कुछ लोग आए थे और इसी बातों को लोग कहते कि भैया बेटा कुछ मेरे चाचा के उम्र के आए थे, कुछ लोग का कहना था कि बेटा मत लड़ो, चुनाव हार जाओगे, पांच दस, दस हजार से ज्यादा तुमको वोट नहीं आएगा, काहे ला चुनाव लड़ रहे हो। लोगों ने ये भी कहा था कि यदि तुम्हारा कुछ खर्चा वर्चा हुआ है तो बोलो हम लोग दिवा देते हैं और तुम चुनाव मत लड़ो। जरूर आप बात सही कह रहे हैं, मैं गरीब हूं, चूंकि गरीब बाप का बेटा हूं, इसलिए लोग मुझे ये कहते हैं कि चलो इसको क्या किया जाए कि कुछ आ, कहने का मतलब किसी प्रकार से पैसा का जो एक बात है उसको करके और इसको कंट्रोल किया जाए। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, जो लोहा गर्म होता है ना, और गर्म होने के बाद में हजारों प्रकार का वो शस्त्र बनता है, टांगी बनता है, छेनी बनता है और फिर बड़ा बड़ा लोहा को काटता है। उसी प्रकार से मैं आग में तप के निकला हूं, मुझे कोई खरीद नहीं सकता और मैं कभी बिक भी नहीं सकता हूं। और मैं चुनाव लड़ूंगा, हंड्रेड परसेंट लड़ूंगा। मुझे इस बातों का चिंता नहीं है कि मैं चुनाव हारूंगा जीतूंगा, मुझे कौन पार्टी टिकट देगा नहीं देगा। मैं रात दिन फील्ड में चलता हूं। मैं आज भी आप देखिए जाके आगे आगे बाहर में निकल के देखिए, 45 से 47 डिग्री का तापमान चल रहा है, इसमें भी हम लोग रात दिन चल रहे हैं, गांव-गांव चल रहे हैं। कल भी मैं था फील्ड में, मैं आज भी फील्ड में हूं, दिन रात मैं चल रहा हूं। और मैं वादा किया हूं जनता जनता के पास में कि जब तक मैं जीवित रहूंगा, जब तक मैं आ, मेरे सांस रहेगा मेरे आ, जीवन में, मेरे जान में, मेरे शरीर में, मैं जनता के साथ में खड़ा रहूंगा।
जैसे कि अभी आपने सुना मनोज कुमार जी से, मनोज कुमार जी साफ डंके के चोट पर कह रहे हैं और ताल ठोक रहे हैं कि 2024 लोकसभा चुनाव हम सासाराम संसदीय क्षेत्र से जरूर लड़ूंगा। अब देखना यह होगा कि क्या इनको कोई पार्टी टिकट देती है या नहीं देती है, या बहुजन समाज के टिकट पर ही फिर 2024 लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद।